आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अगर iota पे पावर iota हो तो उसको कैसे सॉल्व करते हैं। अब देखें यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, iota power iota. तो हम इस iota को भूल जाते हैं, वो सिर्फ पहले पावर जो है हमारे पास, पावर में क्या है iota, इसको सोल्व करते हैं। ठीक है, हमने क्या ले लिया iota. अच्छा, ये iota को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, मतलब iota is equal to iota, same ही बात है। अब देखें अगर मैं इसको मॉडिफाई करूं इस इक्वेशन को इस तरीके से, क्या मैं लिख सकता हूं iota is equal to zero plus iota multiply by one. अच्छा देखें, मैथ का एक रूल है, उसमें आप कुछ भी ऐड या मल्टीप्लाई करवा सकते हैं अगर तो सेम इक्वेशन बन जाए। अब देखें जो मैंने ये लिखा है, क्या ये सेम इक्वेशन बन रही है उसके? अगर मैं iota को मल्टीप्लाई कराता हूँ वन से तो iota ही हुआ, उसको प्लस करा देता हूँ ज़ीरो से तो तब भी क्या होगा, iota ही होगा। इसका मतलब ये दोनों इक्वेशन सेम ही है। मैं इस तरीके से भी लिख सकता हूँ और इस तरीके से भी लिख सकता हूँ। ठीक है, इसको हम क्या बना देते हैं, इक्वेशन वन। अब इसको फर्दर सोल्व करने के लिए एक कॉन्सेप्ट आपको समझना पड़ेगा, सबसे पहले वो समझते हैं हम। आगे बढ़ने से पहले कहना चाहूँगा, अगर आप हमारे channel पर न्यू हैं तो channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो आप तक पहुंच सके। अब देखें, जिस कॉन्सेप्ट का मैंने नाम लिया वो बेसिकली एक फार्मूला है। उस फार्मूले का नाम क्या है, ऑयलर फार्मूला। ऑयलर फार्मूला लिखते कैसे हैं, देखें exponential of iota x is equal to cos x plus iota sine x. अब देखें इसमें क्या है, x जो है वो हमारा क्या है, एंगल है। उस एंगल को फाइंड करने के लिए कुछ मेथड होते हैं, ग्राफ से भी फाइंड किया जा सकता है और एक मैं मेथड यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ जो बहुत ही बेसिक है। अब देखिए हमने क्या किया था, इक्वेशन वन जो बनाई थी उसमें दो चीज़ें हमने एक्स्ट्रा लगाई थी, वो क्या थी, एक था ज़ीरो और एक था वन। तो अब हम क्या करेंगे, कोस को बनाएंगे ज़ीरो और साइन को बनाएंगे वन। वो कैसे, अब देखें अगर कौन सा एंगल होगा तो कोस क्या बनेगा, ज़ीरो बनेगा। अगर मैं यहाँ पे कोस एंगल की जगह मैं लिख देता हूँ pi by two, pi by two means ninety, तो कोस पाई बाय टू क्या होता है, ज़ीरो। इसी तरीके साइन पाई बाय टू क्या होता है, वन होता है। अब देखें हमारा जो ऑयलर फार्मूला था वो क्या बन चुका है, उसमें अगर हम ये दोनों एंगल पुट कर दें, देखें एक्सपोनेंशियल ऑफ iota, अब x की जगह क्या लिख देंगे हम, pi by two is equal to cos pi by two plus iota sine pi by two. ये हमारा क्या बन गया, ऑयलर फार्मूला इस फॉर्म में बन गया एंगल फाइंड करने के बाद। अब देखें क्वेश्चन वन क्या थी, iota is equal to zero plus iota multiply by one. अब देखें क्या करना है हमें, इस ज़ीरो की जगह क्या पुट करना है, कोस पाई बाय टू, क्योंकि cos pi by two zero होता है, और इस वन की जगह क्या पुट करना है, साइन पाई बाय टू, क्योंकि साइन पाई बाय टू क्या होता है, वन होता है। तो हमारी इक्वेशन वन क्या बन जाएगी, iota is equal to cos pi by two plus iota multiply by sine pi by two. तो अगर हम मल्टीप्लाई भी कराते हैं तो हमारी इक्वेशन क्या हो जाएगी, iota is equal to cos pi by two plus iota sine pi by two. अब इस इक्वेशन को आप क्या नाम देते हैं, इक्वेशन टू। अब आप क्या करेंगे, देखें एक इक्वेशन आपने क्या बनाई थी, इक्वेशन टू यहाँ पे मैंने लिखी हुई है, और एक इक्वेशन आपने क्या बनाई थी जो ऑयलर फार्मूला से निकाली थी एंगल रखने के बाद, तो एंगल हमारा क्या था पाई बाय टू। तो हमारी वो क्या फॉर्म बनी थी आप राइट साइड पे देख सकते हैं, exponential of iota pi by two is equal to cos pi by two plus iota sine pi by two. और इक्वेशन टू क्या है हमारी, iota is equal to cos pi by two plus iota sine pi by two. अब इन दोनों इक्वेशन में आप देखेंगे राइट साइड जो है बिल्कुल सेम है दोनों का, तो आप कंपेयर करा दें। जब कंपेयर दोनों इक्वेशन को कराएंगे तो क्या बन जाएगी हमारी new equation, iota is equal to exponential of iota pi by two. अब देखें ये तो हमें क्या मिल गया, iota मिल गया। हमें फाइंड क्या करना था, iota पे पावर iota, मतलब iota power iota. तो हम क्या करेंगे, दोनों साइड पावर में iota लगा देंगे। अब हमने दोनों साइड पावर में iota लगा दिया तो हमारी इक्वेशन ये बन गई। अब देखें लेफ्ट साइड तो सेम चलता रहेगा, राइट साइड पे हमने जब iota लगाया तो iota और iota आपस में क्या हो जाएंगे, मल्टीप्लाई होंगे। जब ये मल्टीप्लाई होंगे तो iota स्क्वायर हो जाएगा। अब iota स्क्वायर किसके बराबर होता है, माइनस वन के बराबर होता है। तो हमारी न्यू इक्वेशन और फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, iota power iota is equal to exponential of minus pi by two. ये हमारा क्या है, फाइनल आंसर है।
लास्ट में मैं आपके साथ एक ग्राफ शेयर करना चाहूँगा। हो सकता है कि इनसे भी कोई सवाल बन के आ जाएं किसी पेपर में या किसी एग्ज़ाम में। तो देखें ये ग्राफ एक है, इसमें क्या है, जो एक्स एक्सिस होती है वो क्या होती है, हमारी रियल एक्सिस होती है, और जो वाई एक्सिस होती है वो हमारी क्या होती है, इमेजिनरी एक्सिस होती है। अब यहाँ पे चार वैल्यू निकली हुई हैं जो एक्सपोनेंशियल के आंसर हैं, ठीक है। अगर देखें हम ये वाला पॉइंट देखें, अभी हमने इसी को सोल्व किया था कि iota किसके बराबर होता है इस पॉइंट पे, exponential of iota pi by two के। और अगर हम वन देखें एक्स एक्सिस मतलब पॉजिटिव एक्सिस, तो यहाँ पे एक्सपोनेंशियल फॉर्म जो है उसका कैसे आंसर होता है, exponential of iota two pi is equal to one. और इस तरफ अगर हम देखें नेगेटिव एक्स एक्सिस पे तो माइनस वन किसके बराबर होता है, एक्सपोनेंशियल ऑफ iota पाई। और अगर हम देखें जो नेगेटिव iota है मतलब जो हमारा इमेजिनरी पार्ट है नेगेटिव, तो वहाँ पे कैसे निकाल सकते हैं हम, exponential of iota three pi by two is equal to क्या है, माइनस का iota. तो ये चार वैल्यू भी आप याद कर लें, हो सकता है कि डायरेक्ट पूछ ली जाए कि ये किस एक्सिस पे होती है और क्या आंसर होता है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।